हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे जो आपके विद्यालय से प्रयास नामक एक पुस्तक दी गई है, कक्षा तीन चार पाँच हेतु, उस पुस्तक के प्रश्नोत्तरों को हम हल करेंगे। तो देखा बच्चों, जो प्रश्न क्रमांक एक है वो है देखो सोचो बात करो। तो यहाँ पर हमें एक पिक्चर दिखाई दे रही है बच्चों, एक चित्र दिखाई दे रहा है। उसमें हम देख सकते हैं एक दादाजी हैं, उनकी एक पोती है, वो दोनों मिलकर एक पौधा लगा रहे हैं बच्चों। तो दादाजी अपनी पोती को पौधा लगाने के लिए बोल रहे हैं। वो इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जो पौधे होते हैं, जो पेड़ पौधे होते हैं, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि ये हमें खाने के लिए फल देते हैं, सब्जियां देते हैं और ऑक्सीजन देते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस तरीके से आपको इस पिक्चर के बारे में, इस क्षेत्र के बारे में आपको चर्चा करनी है बच्चों। इस पुस्तक का जो प्रश्न क्रमांक दो है वो है बड़ी वस्तु पर घेरा बनाइए। जैसा कि हम देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर एक बस दी है और एक साइकिल दी है। तो हमें पता ही है कि जो बस होती है वो बड़ी होती है, तो इस पर एक घेरा बना हुआ है, पहले से ही बना हुआ है, ठीक है। अब हम देख सकते हैं दूसरे नंबर पर एक कार है और एक ट्रक है। तो हमें पता है जो ट्रक है वो कार से बड़ा होता है, इसलिए हम ट्रक पे एक घेरा बना देंगे। फिर तीसरे नंबर पर हम देख सकते हैं बच्चों, ये एक ऑटो है और एक मोटरसाइकिल है। तो जो मोटरसाइकिल से ऑटो बड़ी होती है, तो हम ऑटो पर घेरा बना देंगे। इस प्रकार से ये प्रश्न क्रमांक आपका दो पूर्ण होता है। क्रमांक तीन इस प्रकार है बच्चों, हिंदी व अंग्रेजी के अक्षर वाले बॉक्स में रंग भरो। तो हमें यहाँ पर कुछ बॉक्स दिए हैं, उनमें बच्चों हम देख सकते हैं कुछ में संख्याएं लिखी हुई हैं, कुछ में हिंदी के वर्ण लिखे हुए हैं और कुछ में अंग्रेजी के अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए हैं। तो हमें हिंदी और अंग्रेजी के अक्षर वाले बॉक्स में रंग भरना है, जो संख्या है उन्हें छोड़ देना है। तो जैसा कि हम यहाँ देख पा रहे हैं कि बच्चों ये बॉक्स नंबर एक है, ये इसमें संख्या दी है तो इसे हमें छोड़ देना है, इसमें रंग नहीं भरना। लेकिन जो दूसरे नंबर का बॉक्स है ये, इसमें दा एक अंग्रेज हिंदी का वर्ण दिया है, तो इसमें हमें कलर भर देना है, इस तरीके से कलर भर देना है, ठीक है। बस वो दा दिखना चाहिए हमें, ठीक है। इसी तरीके से तीसरा बॉक्स है, इसमें संख्या ऐसे छोड़ देंगे। चौथा बॉक्स है, इसमें भी संख्या ऐसे भी छोड़ देंगे। लेकिन जो पांचवा बॉक्स है बच्चों, उसमें अंग्रेजी का अल्फ़ाबेट दिया है, तो इसमें हम रंग भर देंगे, इस तरीके से रंग भर देंगे, इस तरीके से पूरा रंग भर देंगे, ठीक है। और छठे नंबर का बॉक्स है, उसमें एक संख्या है, इसे भी छोड़ देंगे। सातवें नंबर का बॉक्स है, इसमें एक इंग्लिश का अल्फ़ाबेट है, तो इसमें भी हम इस तरीके से रंग भर देंगे बच्चों, ठीक है। और आठवें नंबर का जो बॉक्स है उसमें एक चिन्ह दिया है, तो उसे भी हम छोड़ देंगे बच्चों। तो इस प्रकार से आपका ये प्रश्न क्रमांक तीन पूर्ण होता है। प्रश्न क्रमांक चार है बच्चों, सही जोड़ी मिलाइए। तो जैसा कि हमें पता है कि जो पानी का जहाज़ है वो पानी में तैरता है, तो इसे हमने पानी के जहाज़ को पानी से मिला दिया है बच्चों। जो ट्रेन है वो पटरी से चल पटरी पर चलती है, तो ट्रेन को हम पटरी से मिला देंगे। कार है जो वो सड़क पर चलती है, इसे सड़क पर मिला देंगे। और जो हवाई जहाज़ है वो हवा में उड़ता है तो इसे हम बादलों से मिला देंगे। इस प्रकार से आपका ये प्रश्न क्रमांक चार पूर्ण होता है। प्रश्न क्रमांक पाँच है बच्चों, बिंदुओं को मिलाओ। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं बच्चों इस पिक्चर में कि हमें कुछ बिंदु दिए हैं, उन बिंदुओं को मिलाना है हमें। ठीक है बच्चों, जैसे पहला बिंदु इसे हम सीधा मिला देंगे तो इस तरीके की एक रेखा बन जाएगी। दूसरा बिंदु है हम इस तरीके से मिलाएँगे तो इस तरीके की एक रेखा मिल जाएगी। और तीसरा है ये, इसे इस तरीके से मिलाएँगे तो ऐसी रेखा मिलेगी। इसे इस तरीके से मिलाना है बच्चों, इसे इस तरीके और इस तरीके से मिलाना है आपको, और इसे इस तरीके और इस तरीके से मिलाना है। तो ये आपका प्रश्न क्रमांक पाँच पूर्ण होता है। अब बच्चों इस पुस्तक के हम वर्कशीट दो को, दो के प्रश्न क्रमांक एक को देख लेते हैं। ये है देखो सोचो बात करो। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं बच्चों, हमें एक चित्र दिखाई दे रहा है। जैसा कि हम इस चित्र में देख सकते हैं, एक परिवार रेलगाड़ी से सफ़र कर रहा है। ये यहाँ पर देख रहे हैं एक माँ है और एक बेटी है बच्चों, ये रेलगाड़ी से सफ़र कर रही हैं। और इसमें इस रेलगाड़ी में कुछ इंसान हैं जो कि सामान को बेचने आए हैं। जैसे कि ये इंसान है, ये कुछ चीज़ों को बेचने आया है जो कि हमें स्पष्ट दिखाई नहीं दे रही बच्चों, लेकिन ये कुछ ना कुछ बेच तो ज़रूर रहा है। और एक व्यक्ति है ये जो कि चाय को, चाय बेच रहा है इस ट्रेन में। देखा होगा आपने भी सफ़र करा होगा ट्रेन में कि जब हम ट्रेन में सफ़र करते हैं तो विभिन्न प्रकार के व्यक्ति विभिन्न विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को ट्रेन में बेचने के लिए आते हैं, क्योंकि ट्रेन में कब किस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए पता नहीं। ठीक है बच्चों, भूख भी लगती है बच्चों को तो उनको खाने पीने की चीज़ें चाहिए। ठीक है, इसी तरीके से तो आपको इस पर चर्चा करना है। ठीक है बच्चों, इस तरीके से ये आपका प्रश्न क्रमांक एक पूर्ण हो जाता है। बच्चों अब हम इसका प्रश्न क्रमांक दो है, वो है खाने वाली चीज़ों पर घेरा बनाओ। तो जो खाने वाली चीज़ें जिन्हें, जिन चीज़ों को हम खाते हैं उन पर हमें घेरा बनाना है। तो जैसे पहले उसमें बॉक्स में हम देखते हैं, जो पहले में एक ये गिलास दिया है तो इसे तो हम खा नहीं सकते, लेकिन ये एक फूल गोभी दी है तो इसे हम खा सकते हैं, उन्होंने ये घेरा बना के दे दिया है। और जो पहले ही वाले बॉक्स में जो केला दिया है उसे भी हम खा सकते हैं बच्चों, इस पर भी हमें एक घेरा बना देना है इस तरीके से। दूसरे वाले बॉक्स में बच्चों पहले नंबर पे दिया है सेब, सेब को हम खा सकते हैं बच्चों, तो इस पर एक घेरा बना देना है, लेकिन कुर्सी को हम नहीं खा सकते। ठीक है, इसी तरीके से जो मटर है अगले, तो उसे भी हम खा सकते हैं, तो इस पर भी हमें एक घेरा बना देना है इस तरीके से। तीसरे वाले बॉक्स की ओर देखें बच्चों, तो तीसरे वाले बॉक्स में पहले नंबर पे हमें कटोरी दी है, इसे हम नहीं खा सकते, इसे ऐसे ही छोड़ देना है। लेकिन अगला है आम, आम को हम खा सकते हैं, तो इस पर एक घेरा बना देना है। ठीक है, और अगले नंबर पर है एक टेबल रखी हुई है, उसे भी हम नहीं खा सकते, तो इसे भी ऐसे के ऐसे ही छोड़ देना है। तो इस प्रकार से आप ये प्रश्न क्रमांक दो को भी पूर्ण कर सकते हैं।
अब बच्चों हम प्रश्न क्रमांक तीन को देख लेते हैं। इस वर्कशीट के संख्या वाले घेरे में हमें रंग भरना है। तो यहाँ पर हमें कुछ गोल घेरे दिखाई दे रहे हैं बच्चों, तो उनमें से जिन गोल घेरों में संख्या है उसमें हमें रंग भरना है। जैसे पहले नंबर के में संख्या है, एक संख्या है, तो इसमें हमें रंग भर देना है। इस तरीके से पूरा अच्छे से रंग भर देना है बच्चों, ठीक है। दूसरे वाला दा है, ये एक संख्या नहीं है, ये हिंदी का एक वर्ण है, इसे खाली छोड़ देना है। तीसरे नंबर पे ये एक सात क्या है, संख्या है, इसमें पूरा हमें अच्छे से रंग भर देना है, ठीक है। सात दिखना चाहिए और पूरा इसे भर देना है, ठीक है। तीसरे नंबर पे हम देखेंगे बच्चों, ये एक चिन्ह है, घटाव का एक चिन्ह है, इसे भी हमें छोड़ देना है क्योंकि हमें केवल और केवल संख्या वाले पे ही रंग भरना है। चौथे वाले पे हम देखते हैं बच्चों, ये एक बा, बा एक हिंदी का वर्ण है, इसे भी हम ऐसा कैसे ही छोड़ देंगे। और पांचवें वाले पे हम देख लेते हैं, पांचवें वाले घेरे में इसमें एक संख्या है, चार एक संख्या है, इसे भी हम पूरा भर देंगे रंग से, ठीक है। छठे पे हम चलते हैं, छठा फा एक हिंदी का वर्ण है, इसे हम छोड़ देंगे। और अगले पे देख लेते हैं बच्चों, ये धन का चिन्ह है, ये चिन्ह है, ये एक संख्या नहीं है, तो इसे भी हम ऐसा कैसे ही छोड़ देंगे। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न क्रमांक तीन पूर्ण हो जाता है। अब बच्चों इस वर्कशीट का प्रश्न क्रमांक चार देख लेते हैं, ये है रास्ता बताओ। तो यहाँ पर एक देख लेते हैं बच्चों, ये तितली है, इसे इस फूल के पास पहुँचना है, लेकिन यहाँ पर हमें एक वर्ण वर्ग पहेली दी है जिसमें कि इसका रास्ता हमें इसे बताना है बच्चों। तो ये कुछ इस प्रकार से यहाँ से जाएगी, फिर इस तरीके से जाएगी, फिर ऐसे जाते हुए ऐसे आएगी बच्चों, फिर ऐसे जाते हुए ऐसे यहाँ पर आएगी और इधर जाकर फिर इधर आएगी और ये ऐसे जाके यहाँ फूल पर पहुँच जाएगी। तो इस प्रकार से इसका रास्ता बन जाएगा बच्चों। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न क्रमांक चार पूर्ण होता है। अब बच्चों प्रश्न क्रमांक पाँच देखते हैं, बिंदुओं को मिलाओ। तो बिंदुओं यहाँ पर हम एक पिक्चर में कुछ बिंदु देख रहे हैं, उन्हें मिलाकर एक आकृति बनानी है बच्चों। तो देख लेते हैं, ये पहली वाली जो आकृति है बिंदुओं को मिलाकर इस प्रकार से बनेगी बच्चों, दूसरी है इस प्रकार से बनेगी, तीसरी है इस प्रकार से बनेगी, चौथी इस प्रकार से बनेगी, पांचवी इस तरीके से बनेगी, छठी इस तरीके से बनेगी बच्चों, तब आप बिंदु मिलाएंगे, और सातवीं इस तरीके से बनेगी और आठवीं इस तरीके से बनेगी। इस प्रकार से आपका ये प्रश्न क्रमांक पाँच पूर्ण होता है। बच्चों अब हम इस पुस्तक के वर्कशीट क्रमांक तीन के प्रश्न क्रमांक एक को देख लेते हैं, जो है देखो सोचो बात करो। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हमें एक पिक्चर दिखाई दे रही है बच्चों, यहाँ जैसा कि इस चित्र को हम देख सकते हैं बच्चों, इस चित्र में एक छोटा बच्चा है, उसके सामने छोटी सी एक चिड़िया बैठी हुई है। यहाँ पर एक तालाब है इस तरीके से, ऐसा लग रहा है ये चिड़िया मानो कि यहाँ पर पानी पीने के लिए आई है। इस बच्चे को बहुत ज़्यादा पक्षियों से प्रेम है, ये इस पक्षी को देखकर यहाँ पर आ गया है बच्चों, और इस चिड़िया से बातें कर रहा है। छोटे बच्चों को पता नहीं होता कि कौन उनसे बातें कर सकता है और कौन नहीं कर सकता। उन्हें कोई भी अच्छी चीज़ दिखाई देती है, कोई भी अच्छी चिड़िया या फिर जानवर दिखाई देता है, वो उनसे बातें करने लगते हैं बच्चों। तो इस प्रकार से आप इस चित्र पर चर्चा कर सकते हैं। अब बच्चों हम इस वर्कशीट का प्रश्न क्रमांक दो को देख लेते हैं। ये है लाल रंग की सब्जी पर घेरा बनाइए। तो पहले नंबर पे हम देख लेते हैं बच्चों, यहाँ पर जो भिंडी है, भिंडी है लेकिन ये भिंडी लाल नहीं होती, हरी होती है। मिर्च है, मिल मिर्च पकने के बाद लाल हो जाती है, ठीक है, मतलब ज़्यादा दिन तक वो पेड़ पर लगी रहती है तो वो लाल हो जाती है। वैसे हरी मिर्च भी आपने देखी होगी तो इस पर घेरा बना दिया है। ये फिर पत्ता गोभी है, ये हरी होती है बच्चों, ये लाल नहीं होती। फिर इसके बाद क्या है, सेब है, सेब भी लाल है तो इस पर हम एक घेरा बना देंगे। अगले नंबर है मटर, मटर लाल नहीं है। केला, केला भी लाल नहीं होता। अंगूर, अंगूर भी लाल नहीं होता बच्चों। टमाटर, लेकिन टमाटर तो लाल होता है, इस पर भी हम एक घेरा बना देंगे। अगले नंबर पर है प्याज, प्याज भी क्या होती है बच्चों, लाल होती है, तो इस पर भी हम एक घेरा बना देंगे। तो इस प्रकार से ये प्रश्न क्रमांक दो आपका पूर्ण होता है। अब बच्चों प्रश्न क्रमांक तीन को देख लेते हैं। इसमें लिखा है अक्षर वाले घेरे में रंग भरो। तो यहाँ पर हमें बहुत सारे घेरे दिखाई दे रहे हैं, कुछ में अक्षर हैं, कुछ में संख्या हैं। तो हमें सिर्फ इंग्लिश के जो अक्षर हैं उसमें घेरा बनाना है। तो पहले नंबर पर तो इन्होंने रंग भरकर हमें दे ही दिया है। दूसरे नंबर पर एक संख्या है, इसे हम ऐसे के ऐसे ही छोड़ देंगे क्योंकि हमें अक्षर बारे में रंग भरना है। तीसरे नंबर पे ये डब्लू, डब्लू एक अक्षर है, अंग, अंग्रेजी का अक्षर है, तो इसमें भी हम रंग भर देंगे, इस तरीके से रंग भर देंगे, ठीक है। चौथे नंबर पे ये एम एक अक्षर है, इसमें भी हम रंग भर देंगे, ठीक है बच्चों। चौथे नंबर पे ये है, पाँचवें नंबर पे चार एक संख्या है, इसे छोड़ देंगे। छठवें नंबर पे है अपना वाई, वाई एक अक्षर है, इसमें हम रंग भर देंगे, ठीक है। छठवें नंबर पे है छः, छः, ये एक संख्या है, इसे छोड़ देंगे। सातवें नंबर पे है अपना, सॉरी आठवें नंबर पे अपना एस है, ये एक अक्षर है, इसमें भी हम रंग भर देंगे। तो हम ये एक तो डब्लू, एम, वाई और एस में रंग भर देंगे और जो संख्याएँ हैं उन्हें हम ऐसे के ऐसे छोड़ देंगे। तो इस प्रकार से अपना प्रश्न क्रमांक तीन पूर्ण होता है। तो इसका प्रश्न क्रमांक चार देख लेते हैं, रास्ता बताओ। तो यहाँ पर एक बच्चा है, इसे अपने घर पर पहुँचना है, लेकिन घर का रास्ता बड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, तो देख लेते हैं इसका रास्ता क्या होगा। बच्चों ये बच्चा ऐसे जाएगा, फिर इस तरीके से जाएगा, फिर ऐसे जाते हुए ये ऐसे जाएगा बच्चों, फिर इस तरीके से जाएगा, फिर यहाँ से जाते हुए ये ऐसे जाएगा, फिर यहाँ पर आएगा और यहाँ पर आकर इस तरीके से यहाँ आते हुए ये यहाँ पर आकर घर अपने पहुँच जाएगा। तो ये इसका घर का सबसे अच्छा रास्ता होगा। तो इस तरीके से आप इस रास्ते को बना सकते हैं बच्चों। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न क्रमांक चार पूर्ण होता है। अब देख लेते हैं बच्चों प्रश्न क्रमांक पाँच ये है, बिंदुओं को मिलाओ और रंग भरो। तो यहाँ पर हमें कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि ये है, इसे इसके हम बिंदुओं को मिलाएंगे इस तरीके से ये आकृति बन जाएगी एक त्रिभुज की, और फिर इसे बिंदुओं को मिलाने के बाद हमें रंग भरना है इसमें। इसी तरीके से इसे मिलाएंगे हम तो ये एक वृत्त बन जाएगा, ठीक है बच्चों। फिर इसमें हम रंग भर देंगे। फिर इसमें त्रिभुज के बिंदुओं को हम मिलाकर फिर इसमें भी रंग भर देंगे, फिर वृत्त को बनाकर फिर इसमें भी रंग भर देंगे हम बच्चों। और ये त्रिभुज इस तरीके से हम बिंदु बनाते रहेंगे और ये रंग भरते रहेंगे। तो इस प्रकार से ये प्रश्न क्रमांक पाँच भी आपका पूर्ण हो जाता है। अब बच्चों इस पुस्तक के वर्कशीट क्रमांक चार को देख लेते हैं। इसका प्रश्न क्रमांक एक है, देखो सोचो बात करो। तो यहाँ पर एक हमें पिक्चर दिखाई दे रही है, ठीक है बच्चों। उस पिक्चर में हम देख सकते हैं यहाँ पर एक लड़की खड़ी हुई है, यहाँ पर टीवी चल रही है, यहाँ पर एक बूढ़े व्यक्ति, वृद्ध व्यक्ति सो रहे हैं। तो ऐसा लग रहा है कि ये वृद्ध व्यक्ति टीवी देख रहे थे और टीवी देखते देखते ये सो गए हैं। तो ये लड़की आई है तो इसने देखा है कि इसके जो भी हैं ये दादाजी हैं, शायद दादी दादाजी ही हैं या फिर पिताजी हैं, ठीक है बच्चों। अब ऐसा हम बता नहीं सकते कि दादाजी हैं कि पिताजी हैं। तो उसने देखा कि ये दादाजी हैं वो तो जा सो गए हैं टीवी देखते हुए, तो ये लड़की अंदर आई है। इसी प्रकार से इस पिक्चर में दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से हम इस पिक्चर के बारे में चर्चा कर सकते हैं। अब बच्चों हम प्रश्न क्रमांक दो को देखते हैं। ये है पालतू जानवरों को घर से मिलाओ। तो जैसा कि हम जानते हैं जो घरों में हम पालते हैं, जिन जानवरों को हम पाल सकते हैं वो एक पालतू जानवर होते हैं, और जो जंगलों में रहते हैं बच्चों जिन्हें हम नहीं पालते वो जंगली जानवर होते हैं। तो इसमें हमें कुछ जानवर दिखाई दिए हैं जो कुछ पालतू भी हैं और कुछ जंगली भी हैं। तो हमें जैसा कि दिखाई दे रहा है एक कुत्ता, कुत्ता एक पालतू जानवर है जिसे हम घरों में पाल सकते हैं, तो इसे हमने घर से मिला दिया है। लेकिन दूसरे नंबर पर हमें दिखाई दे रहा है बच्चों सांप। सांप एक पालतू जानवर नहीं है, कोई भी इसे नहीं पालता, तो इसे हम घर से नहीं मिलाएंगे। तीसरे नंबर पे हमें एक मुर्गी दिखाई दे रही है, मुर्गियों को घरों में पाला जाता है, तो ये एक पालतू पक्षी है, जानवर है, ठीक है, पक्षी है, तो इसे हम इससे घर से मिला देंगे। चौथे नंबर पे हमारा एक चीता है जो कि कोई नहीं पालता, ये एक जंगली जानवर है बच्चों, इसे छोड़ देंगे। पांचवें नंबर पे हमारा तोता है, तोता एक पालतू जानवर है, इसे हम घर से मिला देंगे। तोते भी कोई कोई लोग पालते हैं, ये भी एक पालतू जानवर है। छठे नंबर पे है हमारा उल्लू, लेकिन उल्लू को कोई नहीं पालता, ये एक जंगली पक्षी है, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न क्रमांक दो पूर्ण होता है। प्रश्न क्रमांक तीन है बच्चों, संख्या वाले डिब्बे में रंग भरिए। तो यहाँ पर हमें एक अलग अलग डिब्बे दिए हैं जिनमें कुछ में संख्याएं हैं, कुछ में वर्ण हैं और कुछ में अल्फ़ाबेट्स हैं, ठीक है बच्चों। तो जो संख्या वाले डिब्बे हैं उनमें हमें रंग भरना है। जैसे पहले नंबर का हमारा संख्या एक लिखी हुई है, इसमें हम रंग भर देंगे, ठीक है बच्चों। दूसरे नंबर पे का, ये एक वर्ण है, इसे हम खाली छोड़ देंगे। तीसरे नंबर पे तीन एक संख्या है, इसमें भी हम रंग भर देंगे, ठीक है। चौथे नंबर पे ए एक अल्फ़ाबेट है, इसे भी खाली छोड़ देंगे। पांचवें नंबर पे पाँच एक संख्या है, इसे इसमें हम रंग भर देंगे। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न क्रमांक तीन पूर्ण होता है। प्रश्न क्रमांक चार है बच्चों, जोड़ी मिलाइए। तो यहाँ पर हमें कुछ पक्षी दिखाई दे रहे हैं बच्चों, जैसे कि मुर्गी, बतख, उल्लू और कबू कौआ, ठीक है। उनके पंजे इस तरफ दिखाई दे रहे हैं, पंजे मीन्स पैर। तो हमें जो पक्षी के जो पैर हैं उससे उसी पक्षी के पैरों को मिलाना है। तो देख लेते हैं, जैसे कि पहले नंबर पे हमारी मुर्गी है तो मुर्गी को इन्होंने इसके पैरों से मिलाकर बता दिया है, ठीक है। दूसरे नंबर पे हमारी बत्तख है तो बत्तख को हम, बत्तख के पैर ये रहे बच्चों, यहाँ मिला देंगे। तीसरे नंबर पे हमारे उल्लू है तो इन्हें, इनके पैर ये रहे बच्चों, इससे यहाँ मिला देंगे। चौथे नंबर पे है कौआ, तो कौए को हम उसके पैरों से यहाँ मिला देंगे, ठीक है। इस प्रकार से आपका प्रश्न क्रमांक चार पूर्ण होता है। अब बच्चों हम प्रश्न क्रमांक पाँच को देख लेते हैं, कौन अलग है घेरा लगाएं। तो यहाँ पर हमें चित्र में एक जैसी चीज़ें बहुत सी दिखाई दे रही हैं, लेकिन इनमें अलग क्या है बच्चों? तो हमें जितनी भी चीज़ें दिखा रही, दिखाई दे रही हैं बच्चों, वो सभी कप हैं। जो चाय पीने के कप होते हैं, बहुत से लोग इन्हें मग्गे भी बोलते हैं, वो हैं, ठीक है। लेकिन इनमें एक अलग चीज़ है, बोतल, तो उस पर हमें घेरा लगाना है। ये रही अपनी बोतल, ये अलग है, ये कप नहीं है, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न क्रमांक पाँच पूर्ण होता है। बच्चों अब हम इस पुस्तक के वर्कशीट क्रमांक पाँच के प्रश्न क्रमांक एक को हल करेंगे, जो है हमें एक, इसमें लिखा है देखो सोचो बात करो। तो हमें एक पिक्चर दिखाई दे रही है, एक चित्र दिखाई दे रहा है, जो कि एक परिवार का चित्र है। यहाँ पर एक पिताजी बैठे हुए हैं जो कि अखबार पढ़ रहे हैं, यहाँ माँ है जो कि अपने बच्चे की तरफ देख रही हैं, लड़के की तरफ देख रही हैं, ठीक है। बहन है, ये कुछ काम कर रही है, शायद कोई कपड़े को घड़ी कर रही हो। ये एक लड़का है, ठीक है। ये इसके पास में कोई नया सामान आया है इसके पास में, ठीक है, जो जिसे ये खोलकर देख रहा है। तो इस प्रकार से ये परिवार अक्सर ऐसा ही होता है कि कोई नया सामान आता है तो माँ देखती हैं, ठीक है, पिताजी अपने अखबार में बिजी रहते हैं और बहन बेचारी काम करती है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें इस पिक्चर के ऊपर, इस चित्र के ऊपर चर्चा करनी है, बात करनी है बच्चों, ठीक है। बच्चों प्रश्न क्रमांक दो है, ये है पानी में रहने वाले जानवरों पर घेरा लगाओ। तो पहले नंबर पे है केकड़ा, ये पानी में रहता है बच्चों, इस पे हम घेरा लगा देंगे। दूसरे नंबर पे है चिड़िया, ये पानी में नहीं रहती बच्चों। तीसरे नंबर पे है उल्लू, इस ये भी पानी में नहीं रहता। चौथे नंबर पे है बत्तख, बत्तख पानी में रहती है बच्चों, ये ज़मीन पे भी रहती है और पानी में भी रहती है। अपना पाँचवें नंबर पे है बच्चों मगरमच्छ, ये मगरमच्छ पानी और ज़मीन पर दोनों पर रह लेता है, लेकिन हम इस पे गोला लगाएंगे क्योंकि ये अधिकतर मोस्टली टाइम पानी में रहता है, ठीक है बच्चों। अगली है मुर्गी, मुर्गी या फिर मुर्गा जो भी है, ये पानी में नहीं रहती। मछली पे ऑलरेडी गोला लगा हुआ है, तोता पानी में नहीं रहता, ठीक है। लेकिन ये है मछली, शार्क मछली है बच्चों, ये पानी में रहती है, ये जलीय जीव है, इस पे भी हम गोला लगा देंगे। तो इस प्रकार से आपका ये प्रश्न क्रमांक दो पूर्ण हो जाता है। अब देखते हैं बच्चों प्रश्न क्रमांक तीन जो है संख्या वाली पतंग में रंग भरिए। तो जो पहली पतंग है उसमें चार लिखा हुआ है, चार एक संख्या है तो इस पे हम रंग भर देंगे, पूरे पे इसमें रंग भर देंगे।
ठीक है बच्चों, दूसरे नंबर पे है गा गा एक वर्ण है, ये संख्या नहीं है। तीसरे नंबर पे तीन लिखा हुआ है, ये एक संख्या है, तो इसमें भी हम रंग भर देंगे। ठीक है बच्चों, चौथे नंबर पे बी है, ये एक अल्फ़ाबेट है, इसे भी खाली छोड़ेंगे। पाँचवें नंबर पे सात, ये एक संख्या है, इसमें हम रंग भर देंगे। तो इस प्रकार से आपका ये प्रश्न क्रमांक तीन पूर्ण हो जाए। अब बच्चों हम प्रश्न क्रमांक चार को देख लेते हैं, जो है बिंदुओं को मिलाकर चित्र पूरा कीजिए। तो यहाँ पर हमें कुछ बिंदु दिखाई दे रहे हैं, तो हम उसे मिलाएंगे इस तरीके से मिला देते हैं। ठीक है बच्चों, जल्दी जल्दी से मैं मिला देता हूँ। ये गया, ये इस तरीके से हो जाता है। ठीक है, ये और इस तरीके से ये इसका सूंड बन गया और ये इसका पैर बन गया। ठीक है, यहाँ एक हाथी का बच्चा भी है, वैसे तो ये हाथी का चित्र है। ठीक है, इस तरीके से मिला के ये एक पैर बन गया इसका। ठीक है, ये एक और पैर बन गया, इस तरीके से ये गया और ये इसका हाथी के बच्चे का कान बन गया और ये इसकी सूंड बन गई, ये इसका एक पैर और बन गया, ये बच्चे का पैर बन गया, ये इसका पेट बन गया, ये एक बन गया पैर और ये हो गया। ठीक है, इस तरीके से आप जब बिंदुओं को मिलाएंगे तो आपको एक हाथी और उसके बच्चे का चित्र यहाँ पर दिखाई देगा। मैंने, मैं तो बच्चों मोबाइल पे बना रहा हूँ, इसलिए थोड़ा अच्छे से नहीं बनाया, आप अच्छे से इसे बना लीजिएगा। अब बच्चों हम प्रश्न क्रमांक पाँच को देख लेते हैं। ये है बिंदुओं को मिलाओ और रंग भरो। तो यहाँ पर कोई बिंदु मुझे तो आ, हाँ बिंदु है, ये इस तरीके से हमें बिंदुओं को मिलाकर एक आकृति बनानी है। ठीक है बच्चों, और आकृति बना बनाकर हमें उनमें रंग भरने हैं। ठीक है, तो आपको इन बिंदुओं को मिला लीजिएगा, इनमें रंग भर लीजिएगा। तो इस प्रकार से आज की ये वीडियो कंप्लीट होती है बच्चों। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपकी बहुत मदद हुई होगी इस वीडियो से। अगर आप इसी प्रकार की और वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपसे मिलते हैं बच्चों अपनी अगली वीडियो में।